नमस्कार दोस्तों, जैसा आप सभी को पता है कि एसीसी ने Asia Cup को लेकर एक बड़ा फैसला लिया है। जी हां, ये फैसला है भारत और पाकिस्तान के मुकाबले को लेकर। यहां पे जो मुकाबला होगा भारत और पाकिस्तान का, उसके लिए रिजर्व डे रख दिया गया। अगर हम आपको और एक्सप्लेन करें इस रिजर्व डे के बारे में, तो ये जो रिजर्व डे है सिर्फ और सिर्फ भारत और पाकिस्तान के मुकाबले के लिए ही रखा गया है। यानी कि जो 9 सितंबर को मुकाबला होगा Sri Lanka वर्सेस Bangladesh, फिर जो अगला मुकाबला होगा 12 सितंबर को भारत और पाकिस्तान का 10 को होगा, फिर उसके बाद 12 सितंबर को जो मुकाबला होगा उसके लिए भी कोई रिजर्व डे नहीं रखा गया है। फिर 14 सितंबर को जो मुकाबला होगा उसके लिए भी रिजर्व डे नहीं रखा गया है, और 15 सितंबर को जो आखिरी मुकाबला सुपर फोर स्टेज का खेला जाएगा उसके लिए भी कोई रिजर्व डे नहीं रखा गया है। यानी कि जो चार टीमें हैं उनमें जो दो टीमें हैं आपकी भारत और पाकिस्तान, वो तो रिजर्व डे का लुत्फ उठाएंगी, क्योंकि जो कोलंबो का फॉरकास्ट है वो उतना अच्छा नहीं है। यहां पे भारी बारिश का अनुमान है और पहले से ये जो अनुमान लगाया जा रहा था, जिस कारण ये लग रहा था कि जो भारत और पाकिस्तान का मुकाबला है, दूसरा मुकाबला लगातार बारिश की भेंट चढ़ जाएगा, जिस कारण ब्रॉडकास्टरों को और एसीसी को काफी लंबा नुकसान उठाना पड़ जाता। और उसके मद्देनजर जो शुरुआत हो रहा था जब सुपर फोर का, उसके मद्देनजर यहां पे एसीसी इस सुपर फोर के सारे मुकाबले को हम्बनटोटा शिफ्ट करना चाहती थी, लेकिन वहां पे पाकिस्तान ने विरोध किया, जिस कारण वो ये फैसला नहीं ले सके। लेकिन अब एसीसी ने नया फैसला लिया है रिजर्व डे कराने का, लेकिन जो टेक्निकलिटी है उसके कारण सिर्फ और सिर्फ वो एक ही मैच में ये रिजर्व डे रख सकते हैं, जिस कारण जो बची हुई दो टीमें हैं Bangladesh और Sri Lanka, उनके साथ इस डिसीजन ने अन्याय कर दिया है। और ये जो सुपर फोर का मुकाबला है ये काफी दिलचस्प होने वाला है। यहां पे आप किसी भी टीम को हल्के में नहीं ले सकते हो और दो टीमों को प्रिविलेज देना रिजर्व डे का, ये बाकी दो टीमों के लिए जरूर अन्याय है। और यहां पे आप न Bangladesh को हल्के में ले सकते हो, न Sri Lanka को हल्के में ले सकते हो। Bangladesh अपने दिन भारत को हरा सकती है, Bangladesh अपने दिन पाकिस्तान को हरा सकती है। उनमें वो पोटेंशियल है, उनमें वो दमखम है, उनके पास वो टीम है कि एशियन कंडीशन में वो किसी भी टीम को चैलेंज दे सकते हैं। और किसी भी टीम को इस स्थिति में एक्स्ट्रा एडवांटेज देना, वो भी उनसे सुपीरियर टीम को, ये दो टीमों के साथ नाइंसाफी है और जाती है, क्योंकि ये जो समीकरण है जब फाइनल का समीकरण बनेगा तो वहां पे अफेक्ट कर सकता है, क्योंकि जो फोरकास्ट है वो सिर्फ और सिर्फ भारत और पाकिस्तान के मुकाबले के लिए ही गड़बड़ नहीं है, बल्कि सारे के सारे सुपर फोर के मुकाबले रेन अफेक्टेड हो सकते हैं। तो वहां पे अगर Sri Lanka के जो भारत के खिलाफ मुकाबला है वो रेन अफेक्टेड हो गया, रद्द हो गया, और Bangladesh के खिलाफ जो उनका मुकाबला है वो रेन अफेक्टेड हो गया, फिर वो काफी नुकसान उनको उठाना पड़ जाएगा। और फिर जो भारत और पाकिस्तान का मुकाबला है उसमें जो विजेता रहेगी उसको डायरेक्ट एडवांटेज मिलता हुआ दिखेगा because of the reserve day. तो ये जो दो टीमें हैं, Bangladesh और Sri Lanka, इनके साथ नाइंसाफी हो रही है। लेकिन कहते हैं कि पैसा ही हर चीज होता है इस जमाने में, और उसी के कारण आप जो एसीसी ने इतना मेहनत किया है ये टूर्नामेंट कराने के लिए, वो मैच था भारत और पाकिस्तान का, और वो उसमें दो मैच अगर बारिश की भेंट चढ़ जाए तो उनको काफी नुकसान हो जाएगा, ब्रॉडकास्टरों को काफी नुकसान सहना पड़ेगा, जिस कारण ये रिजर्व डे रखा गया है। और ये रिजर्व डे सबको संज्ञान में लेते हुए रखा गया होगा, Bangladesh बोर्ड को इन्फॉर्म किया गया होगा, श्रीलंकन बोर्ड को इन्फॉर्म किया गया होगा, उसके बाद ही ये फैसला लिया होगा और दोनों बोर्ड राजी भी हुई होंगी तभी ये फैसला भी आया होगा। हालांकि लेकिन जो भी हो, ये जरूर इन दोनों टीमों के साथ अन्याय है और ये समीकरण में काफी कुछ अफेक्ट करने वाला है कि फाइनल की दो टीमें कौन सी होंगी। तो रिजर्व डे आप समझ सकते हैं इसीलिए रखा गया है। पूरा एसीसी यही चाहता है कि फाइनल में भारत और पाकिस्तान ही भिड़े, जिस कारण और भी व्यूअरशिप बढ़े। तो आप कमेंट चेक करके जरूर बताइएगा कि ये फैसला कितना जायज है, कितना ये समीकरण में अफेक्ट करने वाला है और कौन सी दो टीमें होंगी जो फाइनल में पहुंचती हुई दिख रही हैं। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।